EMRS की जब भर्ती आई तो मैंने आपको समझाया कि EMRS का विज्ञापन आ गया, आपको फॉर्म भरना चाहिए। बहुत सारे बच्चों ने कहा, सर नहीं EMRS तो सेंटर की भर्ती है, कौन से स्कूलों में मिलेगी, हम घर छोड़ के कैसे जाएँगे? आदमी पहले से यदि रोना लेकर बैठ जाता है तो ज़िंदगी में कोई बेहतर करने का तो छोड़िए, वो लाइफ में कहीं भी किसी भी जगह सक्सेस नहीं हो पाएगा। जो आदमी हर चीज़ में रोना रोता है, हर चीज़ में नकारात्मक भावना के साथ बढ़ता है। बहुत सारे बच्चे जो EMRS में सेलेक्ट हुए, मैंने पहले भी बोला था, जिनका ग्रेड थर्ड रिट में सिलेक्शन नहीं हुआ, EMRS में टीचर बन गए। सेंटर की भर्ती है, प्रोबेशन में भी फुल पेमेंट है, बढ़िया नौकरी करेंगे और हो सकता है उनका कॉन्फिडेंस इतना गजब का बिल्ड हो जाएगा कि वो राजस्थान की जो भर्ती होंगी उनमें भी आपको पछाड़ के सिलेक्शन लेके जाएँगे। कोई भी कंपटीशन क्रैक करने का मतलब है कॉन्फिडेंस का अपर लेवल पे आ जाना, उच्च स्तर पे चले जाना। तुम ये चीज़ को समझते नहीं हो, बैठे रहते हो, आएगी तब करेंगे, पोस्टों की संख्या इतनी होगी तब करेंगे, जब विज्ञापन आने के जस्ट बाद में करेंगे, डेट आने के बाद में करेंगे। आपको क्या लगता है सर ये सरकार निकालेगी क्या? ऐसी ऐसी चीज़ों पर और यूट्यूब पर ऐसे ऐसे अनावश्यक वीडियो में अपनी ऊर्जा खर्च करके उन चीज़ों को अपने दिमाग में भर के हम लगभग ऐसे हो चुके हैं कि हमारे पर जो सही सूचनाएँ हैं वो हमें प्रभावित करना ही छोड़ दिया, क्योंकि हम इतनी इंफॉर्मेशन से ले रहे हैं। तो कहीं ना कहीं आपको ये मेच्योरिटी लेवल आप लोगों को आ चुका, बहुत छोटे बच्चे नहीं है कि मैं उसको समझाऊं कि बेटा ऐसे करो वैसे करो और वो बच्चा थोड़ा थोड़ा कहना माने। अब आप लोगों की स्थिति यह है कि आप इस लेवल पे हैं कि आपको अपना अच्छा और बुरा समझना चाहिए कि मेरे लिए अच्छा क्या है बुरा क्या है। मैं नहीं कहता कि आपको कोचिंग की ज़रूरत है, मैं नहीं कहता कि आपको ऑनलाइन कोर्स की ज़रूरत है, मैं तो ये कहता हूँ कि आप सही तरीके से आप बिना किताबों के भी आदमी पढ़ सकता है, उसके लिए भी नेट पे पीडीएफ उपलब्ध है, पढ़ने वाला कैसे भी पढ़ सकता है, उसमें भी आपके सामने ऑप्शन, सर नोट्स बनाए कि नहीं, किताब पढ़ लें क्या, ये कोई सवाल होते हैं क्या? आपके लिए फ़ायदे वाली चीज़ क्या है? शॉर्ट नोट्स बना सकते हैं, बनाइए, किताब से पढ़ सकते हैं, किताब से पढ़िए। एमसीक्यू सर कब हल करें, अरे टॉपिक पढ़ने के बाद एमसीक्यू हल करें, ये कोई सवाल पूछने का है क्या? सर आपको क्या लगता है कि एक विषय को लेकर चलना चाहिए, चार विषय लेकर चलने चाहिए? यदि पॉसिबिलिटी है तो चार विषय को साथ लेकर चलें, संभावना नहीं है दो विषय को साथ लेकर चलें। आप कितना सिलेबस कवर कर पाते हैं, कितनी बार रिवीजन कर पाते हैं, ये किसी भी एग्ज़ाम की सफलता का बेस होता है कि आपने चार से पाँच बार सिलेबस कवर कर लिया, मतलब तुम एडवांस हो, तुम सिलेक्शन ले सकते हो।